गर्मियों के मौसम में हर किसी को आम खाना बेहद पसंद होता है। आम की इतनी सारी वैरायटीज जो हैं, हर कोई अपने मन मुताबिक उसे खाता है। लेकिन एक सवाल जो आपने भी गौर किया होगा कि अक्सर आम खाने के तुरंत बाद जब भी हम पानी पीते हैं तो हमें गले में खराश या खांसी होती है। अब ऐसा क्यों होता है, चलिए आज की वीडियो में जानते हैं। So hello and welcome you all, this is me Kritika.
गर्मी का मौसम भीषण गर्मी के साथ आम के लिए भी जाना जाता है। इस मौसम में शायद कोई ही ऐसा इंसान हो जो आम का सेवन न करता होगा। आम को फलों का राजा भी कहा जाता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। गर्मियों में आम का सेवन कई तरीके से किया जाता है। कुछ लोग पके हुए आम का सेवन करते हैं तो तमाम लोग आम पन्ना और मैंगो शेक का भी सेवन करते हैं। लेकिन कई बारी आपने देखा होगा कि आम खाने के बाद तुरंत पानी पीने से लोगों को गले में खराश या खांसी होने लगती है। अब इसके पीछे की क्या सच्चाई है, चलिए वो भी आपको बता देते हैं। देखिए, सोशल मीडिया पर भी कई सारी ऐसी बातें फैलाई जाती हैं जिसमें इस बात का दावा किया जाता है कि आम खाने के बाद अगर आप पानी का सेवन करते हैं तो आपकी जान भी जा सकती है। लेकिन डॉक्टर्स की माने तो ये पूर्ण रूप से मिथ है। हाँ, वो अलग बात है कि आम या किसी भी फल के तुरंत बाद आपको पानी पीने से बचना चाहिए, लेकिन आमतौर पर लोगों को फलों का सेवन करने के तुरंत देर बाद पानी या किसी भी तरह की ड्रिंक सेवन करने की सलाह नहीं दी जाती। आम खाने के बाद बहुत ज़्यादा पानी पीने से आपका पेट खराब हो सकता है और थोड़ी तकलीफ का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। अब सवाल आता है कुछ खास किस्म के आमों का। जी हाँ, अगर आप कच्चे आम का सेवन करते हैं या किसी खास श्रेणी के आम का सेवन करते हैं तब आपको उसके तुरंत बाद पानी पीने से बचना चाहिए। आम में मौजूद फाइबर खाते समय आपके गले में रह जाते हैं। ऐसे में अगर आप पानी का सेवन करते हैं तब गले में मौजूद फाइबर के साथ पानी रब होता है और उससे आपको गले में खराश महसूस हो सकती है। इतना ही नहीं, आपको लंबे समय के लिए गले में इन्फेक्शन और खांसी भी हो सकती है। आम या किसी भी तरह के फलों का सेवन करने के बाद डॉक्टर कार्बोनेट या फिजी ड्रिंक्स का सेवन करने से बचने की सलाह देते हैं। ऐसा करने से आपको पेट में गैस, ब्लोटिंग जैसी परेशानियों का खतरा रहता है।
उम्मीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।